नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं the India top. Bihar में शराबबंदी को लेकर के police प्रशासन इस वक्त काफ़ी गंभीर है। लगातार अलग अलग जगहों पर छापेमारी हो रही है। आपको बता दें कि कल यानी कि शनिवार को भी police ने छापेमारी अभियान चलाया और इस दौरान 27 लोगों को गिरफ्तार किया गया। शहर के 34 थाना क्षेत्रों के सड़सठ होटलों में police ने छापेमारी की और इसके साथ ही दर्जन भर मुसहरी में भी police ने छापेमारी करके लोगों को गिरफ्तार किया, जिसमें 27 लोगों की गिरफ्तारी हुई है। इसमें छह सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और दो डॉक्टर हैं, जिसमें से एक डॉक्टर महिला है और एक पुरुष है। इसे भले ही bihar sarkar और police प्रशासन अपनी उपलब्धि के तौर पर गिनवा रहे हों, लेकिन RJD ने इन गिरफ्तारियों को लेकर के bihar sarkar और police प्रशासन पर सवाल खड़े कर दिए हैं। RJD ने ट्वीट करके पूछा कि आखिर Bihar की सीमा के बाद पाँच छह जिले के बॉर्डर को क्रॉस करके ये शराब patna तक पहुंच कैसे रही है। इसके साथ ही RJD ने यह भी सवाल किया है कि अब तक जितनी भी गिरफ्तारियां हुई हैं उसमें किसी भी बड़े अधिकारी का नाम क्यों नहीं सामने आया है, बस कोई ट्रक बरामद की जाती है और बैक डोर से शराब बेच दिया जाता है। RJD ने अपने ट्वीट में लिखा है, Bihar सीमा के अलावा पाँच छह जिला की सीमा पार कर शराब patna कैसे पहुंची, किसने पहुंचाई, इस पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। क्या इन सभी जिलों के एसपी निकम्मे हैं? अगर Bihar में शराब मिलती है तो इसके सबसे बड़े गुनहगार मुख्यमंत्री nitish kumar होने चाहिए। माफिया और सप्लायर पर कोई कार्रवाई नहीं। इसके साथ ही RJD ने एक रीट्वीट भी किया है जिसमें लिखा है कि एक बोतल शराब और छह का जीवन खराब। वहां खुद के एमपी एमएलए करोड़ों का हिसाब पर कहते हैं सुशासन का राज है। आज तक अवैध शराब व्यापार सिंडिकेट का एक भी बड़ी मछली नहीं पकड़ाई, एक भी बड़ा अधिकारी नहीं नपा है। बस ट्रक पकड़कर बैक डोर से शराब बेच दिया जाता है और पीने वालों को ही पकड़कर अपनी शान में कसीदे पढ़े जाते हैं। तो ये टिप्पणी की है RJD ने। दरअसल कुछ दिन पहले मुख्यमंत्री nitish kumar ने कहा था कि अगर इस तरीके की गड़बड़ चीजें पिएंगे तो इसी तरीके से चले जाएंगे। जो जहरीली शराब पीने की वजह से जिन लोगों की मौत हुई थी, इसको लेकर के मुख्यमंत्री nitish kumar ने यह बयान दिया था। तो अब इन सभी चीज़ों को लेकर के RJD ने bihar sarkar पर निशाना साधा है और साथ ही कहा है कि पाँच छः जिलों के बॉर्डर को क्रॉस करके patna तक शराब आखिर पहुंच कैसे रही है और अगर Bihar में शराब पकड़ाती है, अगर कोई शराब पीने वाला पकड़ाता है तो इसका सीधे तौर से जिम्मेदारी मुख्यमंत्री nitish kumar की होती है। इन सभी चीज़ों को लेकर के RJD ने bihar sarkar पर निशाना साधा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की और भी कई खबरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। अगर आप उन खबरों को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर दें। साथ ही अगर ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं, पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर लें। धन्यवाद।